हाय गाइस, आज की इस न्यू वीडियो में हम बात करेंगे doctor के handwriting के कुछ विशेष टर्म के बारे में। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको मेडिकल से रिलेटेड और फार्मेसी से रिलेटेड लेक्चर नोट्स मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Doctor के द्वारा लिखे गए पर्चे Prescription को समझना आम आदमी के द्वारा बहुत ही मुश्किल होता है। अगर वो पर्सन काफ़ी कोशिश करे तो मेडिसिन को तो पढ़ सकता है, लेकिन मेडिसिन को कैसे लेना है या उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे HS, जिसका मतलब होता है होरा सोमनी, जो कि एक लैटिन वर्ड होता है, जिसका मतलब एट बेड टाइम, रात को सोने के समय। तो फ्रेंड्स, हम आपको इसका पूरा नेम तो नहीं बताएंगे क्योंकि doctor अधिकांशतः कॉमन वर्ड ही यूज़ करता है। जैसे HS अगर किसी पर्चे पे लिखा है, इसका मतलब ये मेडिसिन रात को सोने के समय लेना है। और AD लिखा है तो उसका मतलब एज डिजायर्ड, मीन्स ये दवा आपको ज़रूरत के अकॉर्डिंग ही लेना है। जैसे अगर पेन की दवा doctor हमें देता है तो जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम इस मेडिसिन को ले लें। अगर Prescription पर ऐसी लिखा है जिसका मतलब बिफोर मील, खाना खाने से पहले, मीन्स आपको ये मेडिसिन खाना खाने से पहले लेना है। अगर BC लिखा है जिसका मतलब आफ्टर मील्स, मीन्स ये मेडिसिन आपको खाना खाने के बाद लेनी है। अगला है IC, जिसका मतलब ड्यूरिंग मील्स, मीन्स आपको ये दवा खाना खाने के समय लेनी है। अक्सर ये दवाएं शुगर पेशेंट को दी जाती हैं, तो doctor इन्हीं कॉमन वर्डों का यूज़ करते हैं। OD, जिसका मतलब वंस अ डे, मीन्स आपको ये दवा दिन में एक बार ही लेनी है। BD, जिसका मतलब ट्वाइस अ डे, मीन्स आपको ये दवा दिन में दो बार लेनी है। अगर TID लिखा है जिसका मतलब 3 टाइम अ डे, मतलब आपको ये दवा सुबह, दोपहर, शाम को लेनी है। अगला है QID, means 4 time a day, मतलब ये दवा आपको दिन में 4 बार लेनी है। अब लास्ट है SOS, जिसका मतलब when necessary होता है, मीन्स जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तब आपको ये दवा ले लेनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जल्द ही मिलते हैं नई वीडियो में आपके साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।